गुड मॉनिंग इस्टुटाइम हम पढ़ रहे हैं बजट 2020 और दो क्लास से पिछली कर चुके हैं हम इस बजट को ऐसा पढ़ रहे हैं कि आगे आपको किसी से बजट पढ़ने की अविश्कता ही नहीं पढ़े केबल फैक्ट ना पढ़कर चीजों को बहतर तरीके से समझने क की कोशिस कर रहे हैं और देखो इसमें हमारा टॉपिक चल लाहा था बीनिवेस बीनिवेस और कॉर्प्रेट यहां पर देखो एक बात और भी समय नहीं की अवश्का है केबल लेखने से काम नहीं चलता वहीं है ना तो समयने की कोशिस करो यह पूरा जो बजट है यह आपक प्रत्यक्च रूप से मतलब डारेक्ट या फिर एप्रत्यक्च रूप से प्रत्यक्च रूप से यह प्रत्यक्च रूप से बीनिवेस चेत्र को या आप ऐसे कह सकते हैं बीनिर्मार बीनिर्मार चेत्र को समर्पित किया गया है इसका मतलब क्या हो गया देखो बीनिर्मार चेतर का मतलब है manufacturing जहां पर बस्तोंगों का निर्मार होता है आप इस बात को बहुत ध्यान से समझना क्योंकि आने वाली बहुत सारी चीज है क्योंकि इंफ्रा रक्षर हम पढ़ने वाले आधार भू चीज है वो भी इसी चीज को ध्यान में रखकर बनाई गई है और बहुत सारी योजनाए हैं क्योंकि देखो अभी जो परियाठन को विकास देने के लिए मतलब परियाठन को विकसित करने के लिए चीजे की गई है तो इससे भी हम इसी चेतर में जाएंगे मतलब चाहें तो डारेक्ट हम देखें या इंडारेक्ट देखें हर चीज में इसे इंट बस्तूओं का निरमाण किया जाता है कोई भी बस्तूओ एक छोड़े से पहन से लेख एरोप्लेन तक चीज़ें जिस मार्केट में जिस बाजार में बनाई जाती है उसी को कहते हैं भी निर्माण चेट चपलबनाने की फैक्टरी बोस में आएगी जूते बनाने की पैन पैंसिल, कार, मोटर साइजल, सब बनाने की फैक्टियां इसी के अंतर आएंगे और ये ही निर्भर करता है, मतलब इसी पर किसी देश की विकास दर निर्भर करती है विकास दर की वो देश कितनी तेजी से विकास कर रहा है, सारी बाते किस पर निर्भर करती है बी निर्मार छेतर पर इसमें जितनी जादे बस्तुओं का निर्मार होगा इस बजार के अंदर जितनी जादे बस्तुओं का निर्मार होगा उस देश की विकासदर उतनी ही जादे होगी और ये विकासदर को हम बिल्कुल सिंपल सब्दों में जानते हैं GDP, Gross Domestic Product, इसे पूरा डिटेल से हम economy में पढ़ते हैं, अभी बिल्कों simple, language में आप समझने की कोशिस करें, GDP का मतलब है, जादे से जादे बस्तुओं का निर्माण होगा, तो GDP भी क्या होगी? जादा, अब देखो direct और indirect, direct way में तो यही कह सकते हो, कि तीन लाख करोड से भी जादे के बजट में बड़ोत्तरी की गई, तो वो भी एक छेत्र है, क्यूंकि अगर तीन लाख करोड रुपे, तीन लाख करोड रुपे बजट में बढ़ाए गए हैं, तो इसका मतलब क्या है, वो चाहें तो प्षूप से बाजार में जरूर आने हैं, अगर बाजार में आएंगे, तो सीधे किसे कर फिर्भाव डालेंगे, वी निर्मार्ण छेत्र पर, कैसे देखो, जब व्यक्ति के पास ज़्यादा पैसा होगा, ज़्यादा पैसा होगा तो बिर्धिक क्या होगा? ज़्यादा, और फिर जो मतलब दो परकार के व्यक्ति होते हैं ये मार्केट में, एक तो उत्पादक हो गया, और एक हो गया उत्पादक के पास पैसा है, तो वो जादे से जादे बस्तुमों का निर्मार करेगा, और उत्पादक के पास पैसा जादे है, तो वो जादे से जादे चीजों क को खरीदेगा अगर यह दोनों काम ज्यादा होते हैं तो उस देस की विकास mı्मति gradu क्या होती है ज्यादा होती है और जी डीपी व्या होती ज्यादा और पिछले कुछ महीनों में यह समय में हमारी फिखले 10 तो के निम्नतम इस्थर पर रचुकित तो इस चीज से मुक्ति पाने के लिए या आप ऐसे कह सकते हैं इसमें सुधार करने के लिए ये GDP हमारी क्या हो गिरोवप हो प्रत्यक्ष रूप से या ए प्रत्यक्ष रूप से बी निर्मार छेत्र को ही फोकस किया गया है तो देखो इसमें एक दो बाते हैं कि इस इस डॉलर की हो जाएगी कितने पांच ट्रिलियंड डॉलर की हो जाएगी इसका मतलब क्या है देश की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्ता हमारा देश बन जाएगा और बटमान में कौन सी है तो देखो बजट 2020 में ये बताया गया है बटमान में हमारे पास 2.94 ट्रिलिय डॉलर की अर्थ व्यवस्ता है हमारी कितनी है इतने डॉलर की अर्थ व्यवस्ता है और ये बिस्व में पांच में इस्थान लगती है तो ये मोस्ट इंपोडेंट बात है बलाइन पोशन है आपका ये कि भारत की जो अर्थ व्यवस्ता है 2.94 ट्रिलियन डॉलर की है और ब बिल्कुल बेसिक सब्दों में सोईने की फिर तो इंटर्नल तो बहुत सारी चीजे हैं वहीं इसमें तो यह फैक्ट बन लाइन है आपका आपको याद रखना है कि बर्तमान में हमारी अर्थव्य वस्ता लगभग तीन ट्रिलियन क्योंकि पॉंट जीरो सिक्सी तो कम है वही तो लगभग तीन ट्रिलियन डॉलर की है और इसका देश से कितना रखा गया है इसे पांच ट्रिलियन डॉलर बनाने का और यह कब हो सकता है जब भी निर्मान छेत्र तेजी से गिरो करे और जब यह तेजी से गिरो करेगा तो GDP भी क्या होगी तेजी से गिरो होगी और दे यह पूरी लिष्ट है मैं आपको बता रहा हूं पहले नंबर पर है USA दूसरे नंबर पर है चाइना तीसरे नंबर पर है जापान तीसरे नंबर पर है जापान और चौथे नंबर पर है जर्मनी और पांच में नंबर पर हम भारत आई ही जाते हैं और यह आंकड़े हैं देख इतने ट्रिलियन डॉलर की है और इसमें देखो और भी कुछ बात है USA की 80 वस्ता की हम वोड नहीं कर सकते यह बहुत ज्यादा है वही यह 21.44 ट्रिलियन डॉलर इतने ट्रिलियन डॉलर की है तो तीन से 21 तब पहुचना तो असंभब है तो इसे तो हम छोड़ी दे इसके बाद देखो दूसरी चाइना बहुत कम की है इसकी अपेक्चा हमसे बहुत जादा है यह यह भी है देखो लगभग 14.14 ट्रिलियन डॉलर तो हम चाइना के बराबर भी नहीं पहुंच सकते तीन से 14 पर नहीं पहुंच सकते तो इन दोनों की बहुत बड़ी अर्थव्यवस्ता है बिस्ब में पहले नंबर पर यह है दूसरे नंबर पर चाइना है अब तीसरे और चोथे को हम पचार सकते हैं आने वाले कुछ बड़सों में पीछे छोड़कर तीसरी बिस्ब की तीसरे नंबर पर आने का हमारा टार्गेट है बिस्ब में तीसरी सबसे बड़ी अर्थव् बनने का हमारा तार्गेट है तो आप जापान की देख सकते हैं मात्र 5.15 ट्रिलियन डॉलर की अर्थवे उस्ता है तो थोड़ी सी ही कम है वही अगर हमने 5 हांसिल कर ले तो 0.15 हांसिल करना कोई बड़ी बात थोड़े है और अगर जर्मनी पर जाएं तो जर्मनी से थोड़े यही पीछे हैं हम 3.86 ट्रिलियन डॉलर मात्र जर्मनी की यह है और यह आपने हैं सरकार के की अगले एक या दो बड़सों में हम जर्मनी की अर्थवेवस्ता को पचार कर कहां पहुंच जाएंगे हम चौथे नंबर पर पहुंच जाएंगे और लेकिन थोड़ा सा समय लग है देखो मैं आपको समझाता हूँ कि जो प्रोजेक्टेड ग्रोथ रेट है 2020 में मतलब ग्रोथ रेट का मतलब कितनी तेजी से अर्थवेवस्ता ऊपर को चलेगी तो USA की तो बहुत कम है वह तो पाइंट जीरो है आप लेकले ना पूरा प्रोजेक्टेड ग्रोथ प्रोज लगभग और सक 2% रहने का है जबकि चाइना की बहुत जादा है वही चाइना की 6% रहने की उमीद है और जापान की देखो कितनी कम है 0.7% और इसकी देखो जर्मनी की 1.1% और हमारी देखो 5.8% तो आप खुद देख सकते हैं 0.7% और 1.1% हमारी कितनी है 5.8 तो हम तेजी इसे विकास करेंगे या नहीं करेंगे यह बताओ जब प्रोजेक्टेड ग्रोथ रेट कितनी है हमारी 5.8 तो इसी लिए कहां है जो हमारी वित्मंत्री निर्मला सीतरमन है और भी जितने भी वित्बान है उन सभी का कहना है कि कुछ समय में ही हम इन दोनों अर्थव्यावस प्रोजेक्टेड है घड़ जाएगी चाइना की क्यूंकि आप जानते हैं वे चाइना में कोरोना वाइरस चल लहाँ है और इसके कारण वहां की अर्थव्यावस्ता पर बहुत तगड़ा प्रभाब करने वाला है आप देख लेना जो प्राग्विक तीन तिमाही की होती है अर्थव्यावस्ता वह बहुत निम्नी स्थर पर पहुंच जाएगी अगर देखो आपको इस पर वीडियो चाहिए पोरोना वाइरस पर तो कमेंट वॉक्स में लिखना इसके बारे में पूरी डिटेल हम आपको बताएगे वही हैं तो यह वाला कॉंसर्ट आप सभी को किया गया है इसमें यह जो आपका वजट है निर्वेक यूजना की sai। ने ऐसके वारे में निरुट यूजना तो यह बहुत बते और यह कि किस्से समब्दित है आप याद रखें जो निर्यातक होते हैं निरियातक का मतलब होता है, जो एक्स्पोरटर होते हैं भारत में बस्तुओं को बना कर कहां भीषते हैं विदेसों में भीषते हैं और इनसे सम्मन्न देथ हैं किस प्रकार की ये निरियातक रिण बीमा योजना हैं एक परकार की क्या है ये बीमा योजना और कैसा बीमा जो निर्यात तक रिड़ लेते हैं मत्तब जो भी एक्सपोर्टर रिड़ लेते हैं उनके बीमा से संबन्दिती योजना है अब इसे समझने की कोशिस करना बहुत अच्छी तरह सची जोड़ी सी जटल है लेकिन मैं आप जो प्लान है वो सीतारवण जी का है वित्मंत्री जी का वित्मंत्री जी का प्लान है कि हम इस योजना को लाएं और इस योजना से लाव क्या होने वाले हैं तो जो बीमा कवर्चेत्र है बीमा कवर्चेत्र वो तो गिरो होगा और जो इंस्टॉल्मेंट है इंस्टॉल्मे वो गट जाएगी और तीसरी बात ये करने का उद्देश से रखा गया है कि जो निस्तारण पृक्रिया है निस्तारण पृक्रिया उसे सरल बनाने की बात की गई है अगर लेता है कोई भी निर्यातक एक्सपोर्टर बजार से किसी भी बैंच से या सरकार की किसी भी बित्य संस्तान से लौन लेता है किस के लिए एक्सपोर्ट करने के लिए तो उसे बीमा कबर छेत्र मिलता है इसका मतलब यह एक संस्था है आपकी संस्था का नाम है निर्यात रिंग गारंटी निगं यह एक संस्था है और जितने यह भी निर्यातत रण लेते हैं उन्हें 60-30 का इसका बीमा रिफेंड मिलता है मतलब इसका मतलब क्या हो गया आपने यह को बिल्कुल सीधे सब्दों में बता रहा हूं है कि आपने कोई रण लिया किसके लिए ट्रांस्पोर्ट करने के लिए आपका पैसा मारा गया कंप्प इससे हतोत सा हित्ते 40% तो देना पढ़ रहा है लेकिन इस योजना से क्या होगा यह बीमा कवर्चेत्र बढ़ जाएगा इसमें कितना कि किसी भी कंपनी का जो मूलधन होगा और इस पर जो व्याज होगा उसके 90% रिफेंड मिलने लगेगे 30 से कितने हो गए 90% तो बहुत बड़ा यह पोर्सन है कि 60 से डारेट आपको 90% रासी रिफेंड होगी या नगी आपको मिल जाएगी आप ऐसे कह सकते नहीं देनी पड़ेगी तो इससे क्या होगा जो छोटे निर्यातक हैं इससे होगा क्या मतलब लाव क्या होगा सरकार को लाव क्या होगा या आप यह कह पास से जा रहा है तो छोटे निर्यात तक इस बात से क्या करेंगे वई जाद से जादा निर्यात रिण लेंगे जाद से जादा निर्यात रिण बित्र Mad वितरित किया जाए यह मूल उद्दे से है जादे से जादे निर्यातर लोगों को प्रोवाइड कराना अब सरकार को इससे क्या फायदा होगा देखो कोई भी निर्यातक है वो क्या करता है बी निर्मार करता है बी निर्मार करता है बी निर्मार का मतलब कुछ नो कुछ तो प्रोड़क्त बनाता है और अभी इससे फांच मिनट पहले ही हमने आपको बताया शरकार का मूल लग देसे क्या है बी निर्मारण च्छेत्र कोभू अपकना बी निर्मार magically देस कर Know गो तो इससे क्या होगा जब इन्हें जादे से जादे लाइन मिलेगा तो वह जादे से-जादे बस्तों का निर्मार करेंगे विदेश को बेचेंगे तो क्या हमारी GDP नहीं बढ़ेगी हमारी GDP क्या होगी गिरोफ होगी और सरकार यही तो चाहती है कि GDP लगाता नीचे की ओर गिर रही है और यह भी बात आपको याद रखनी है नोट करके लिख लेना यह जो योजना बनेग कि यह इसका संचालन होगा निर्वी की योजना का यह पूछा जा सकता देखो इसका त्यार करेगा यह इसे बनाएगा आप ऐसे खह सकते हैं और आप जानते हैं कि जो उध्योग और बानिज्य मंत्री कोन है इसमें प्यूस गोयर केबिनेट मिनिस्टर तो आपको याद तरूर पता होना चाहिए आपको तो आप समझे है निर्वी की योजना मोस्ट इंपोडेंट है एक सब्ध में आपके हैं तो निर्यात रणके बीमा से संब्द नेत है एक तो मोस्ट इंपोडेंट यह हो गया बी निर्वान छेत्र पर फोकस हो रहा है इससे भी लेकित इंडारेक्ट में में इसी में देखो एक चीज और है देखते हैं देखो अभी यह जो बजट आया है आपका 2020 आपने सुना होगा यूपी में योजना चली थी चाहिए याद होगा आपको नहीं भी याद हो तब कोई समस्य नहीं है बंद दिष्टेक बंप्रोड़क्ट का मुतलब होता है कि एक जिले को एक विशेस प्रोडक्त यानि की उत्पात के लिए जाना जाए जैसे मुरादवाद को पीतल के पदार्तों के लिए पीतल यातेयाद के लिए जाना जाता है वही और मतला और भी देख सकते हैं जैसे आपको और छेतर होते हैं जैसे आगरा आगरा चम्ड़े के लिए जाना जाता तो बिलकुल एक इसी परकार की योजना है जो सरकार है उसने यह कहा है कि अब हर जिला अब हर जिला एक निर्याग के अंदर बनेगा निर्याग के अंदर का मतलब क्या है कि पृतेग डिश्टिक देश में जितने भी डिश्टिक हैं वो एक प्रकार से एक्सपोर्टर हो जाएं एक विसेश प्रोडक्ट के लिए जैसे मुरादवादी आते तो मुरादवाद किसके लिए जाना जाता है भी पीतल के ट्रांसपोर्ट के लिए आगरा किसके लिए जा बनाना जाता है बरेलीग तो इस प्रकार की परियोज stimulation आही कर्mania श्यक्तुम्हर से हैं वह है का मुवाइल-श्यतर कि मुवाइल-चैड़ जादे से ज्यादे जो मुवाइल-चैडर के हव्ब हैं वह बनाने की कोसिस की जाए और जो आपका सेमी कंड़ेक्टर होता है चिब जो अधित होती है सेमी कंड्यक्टर ये बनाने के और जितने भी इलैक्टोनिक डिवाइस हैं फिर कि रूप में contra की जाए जब एइसा किया जाएगा बह्तला ये सारी चीजी क्편ि तो इन चीजों को कम करने के लिए भारत में ही इन चीज का हवब बनाने की कोशिस की जा रहे है इसके लिए बहुत सारी प्रिक्रिया आपना है यह जो आयात सुल्क होता है उसे सरकार ने क्या करावई 10 से 15 परसेंट बढ़ा दिया आयात सुल्क को 10 से 15 परसेंट बढ़ा दिया इसका मतलब यह है अगर विदेश से आप कोई भी इलेक्रोनी डिबाइस मंगाते हो तो आयात कर निकली मतलब हमारे देश में जादा सुल्क देना पड़ेगा इससे प्रभाब क्या होगा ति जितने भी इलेक्रोनी गैजेट्स हैं ये मोबाइल हुआ आपका कोई भी चिप या सेमी कंडेक्टर हुआ या फिर कोई भी चार्जर इस तरह की चीज हुई या बैंटरी हुई आपकी ये एक से दो प्रतिसत मेंगे हो जाएंगे समझना इस चीज को यहां से जोड़ने की कोशित कर रहा हुँ है जब एक से आप यह मान पर चलो पचास रुपे का एक चार्जर मिलता है तो ये दो परसेंट बढ़ गया यानिकि कितने रुपे का तो विदेशी चीज महंगी हो गई तो इससे क्या होगा जो हार्टी है जो पहले से योजना चलाई जा रही ती मेक इन इंडिया मेक इन इंडिया इसे भी बड़ावा मिलेगा इसका अर्थी यही तो था वही चीजों को जादे से जादे भारत में बनाये जाए और भारत की जो लोग हैं वो क्या करें देश की अर्थवेवस्ता में जिकारा नहीं होंगे वहाँ पर यह भी होंगे तो इस प्रकार से समझ सकते हैं और इसके लिए देखो एक पॉर्टल लांज करने की भी बात की गई है ये आप कुछ दिनों में ये अपडेट भी हो जाना आप इससे एक पोटल बनाने की बात कही गई है कि हर डिश्टिक के पोटल को चाहे कैंदर इस्तर पर हो या फिर राज्य इस्तर पर अरे बिल्कुल आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे अमेजन है ये फिलिप काड़ें ये क्या करते हैं प्रोड़क्ट को दोर डोर या हैंड टो हैंड बेशते हैं कि हर हाथ में मुवाईल होता हैं खरीश सकते हैं तो एंड टो एंड की बात ही की गई है कि एक ऐसा पोटल बनाया जाएगा जो भारत के पृतेग जिले को जो एक निर्यात के अंदर के रूप में बेखसित होगा वो इस पोटल के मात्यम से केंदर और राज्य इस तरफ पर उसका प्रिचार प्रिचार या उसे बेख सकेंगे तो ये सारी बात है इस छेतर की और एक चीज और है वो थोड़ी सी कॉर्परेट चेतर या बिल्यवेस चेतर की वो जुड़ी भी है आपकी बैंक चेतर से वो बताने के लिए बहुत कुछ बताना पड़ेगा तो बैंक वाले टॉपिक पढ़के हम इसमें उसके बाद उस पर आएंगे इसके बाद देखो अगला हम फिर इसके बाद पढ़ने वाले हैं जो जादे लंबी हो रही वीडियो आज थोड़ी सी मतलब समझाने वाले चीज़े जादे थी अगला टॉपिक हमारा यह वाला आप कंप्लीट मान सकते हैं इंफ्रा रच्चर होगा आधार भूत सन रचनाएं इसमें रेलवे को मजबूत करने की कोशिस की गई है नए सांस्कृतिक इस्थल बनाने की कोशिस की गई है तो इन सारी चीजों को कल देखो आप चीज़े समझ गए हैं जादे समझाने की बश्कता नहीं है फैक्त वाली चीज़े भी जुड़ जाएंगी अब तो आप वीडियो अगर पसंद आए हो तो इसे लाइक करें बही और चैनल को सब्सक्राइब करें, जादे से जादे वीडियो को सेर करें ताकि सब्सक्राइबर बढ़ें, थैंक यू